डाक्टर साब, मैं एर्ड्स की दवा चार सालों से लेता हूँ, आप मेरी तबियत टीक बन गई क्या आप मैं दवा लेना बंद कर सकता हूँ, एर्ड्स मरीज वालों को एर्टी देने से, एर्टी रिट्रोल टेरपी, एर्टी एर्ड्स को कंट्रोल करने के लिए दवा लेने से, कई लोगों को एक साल में जो हिच्चेवी विरिस होते हैं, बहुत अंडिटेक्टमिल हो जा देखता हैं, देखता हैं, ब्लेट्रेश करने से, एर्टी वाली वायरस हम देखते हैं, ब्लेट में, खूर में ही देखता हैं, उतना ही यह नहीं, सीडी फॉर कॉंट बढ़ जाता है, उनका तब ही अच्छा बन जाता है, एक ही साल में, कुछ लोगों को तो अबाता काम न होगा कुछ ही लोगों में उन लोगों को दवा को बहरा लेना लेकिन जिन को दवा अच्छा काम करता है दवा अच्छा काम करने से उनका तबियत वंची अच्छ बन जाई है तब इ peso में ठीक बन जाए है कि आम तोर पर tercer के मरीज़ वाले डवा लेना शूरू करने से के बाद दो तीन महीने में उनकी तबियत में बहुत फार का जाईगी वो करता कम हो जाएगा वे तो बजन बढ़ेगा उनको बजन में बढ़ेगा उनको भुक भूख भी लगेगा थाकेत की तौर मिलेगा सब ओचाहे रहता है इ अब तक एड्सकी बेमारी को क्यू करने वाले दवा तक कुछ भी नहीं, दवा नहीं, केवल कंट्रोल, नियंतरन, कंट्रम नहीं के विन, उनकी तब है ठीक बनाती है, लेकिन क्यू नहीं होता, यदि वो एड्सकी मरीज़ आप दवा लेना बंद करेगा तो, कुछ महीरों मे फिर एड्सकी बीमारी बढ़ जाती है, एड्सकी में देखते हैं, फिर इड्सकी ले, लाइफ लांग, हर रोज, गोरी खाना है, हर रोज, कुछ एड्सकी बीमारी बीमारी वालों को, दवा लेने पर भी, उनका रिसिस्टन डालप होता है, आज तक तो, वह दवा बहुत कल से वह दवा नहीं करता है, रिसिस्टन डालप होता है, तब उनको बीमारी फिर देखना मारी शुरू होता है, इसलिए हर छे मने को, एड्सकी रोगी, हर छे मने को CD4 को करनाना, वैसे ही HIV बाइरल लोन, उनको भी ज्यांज करनाना, यदि उनको HIV बाइरल लोन, फिर दिख जिता है, उस दावा को चेंज करना है, इस CD4 को डौर हो जाता है, तब कैसा है जवा इतन देख रहा है, वैस पेशिए हर छे मने को HIV बाइरल लोड करना है, वैसे प्रकार टीट पर करना है, दावा चेंज करना है, लेकर कभी भी दावा को बंद नहीं कर सकते हैं, तब ये तब ये ठीक रहेगे।